गटबंदन एक बिफल प्रियोग रहा अखलेश लोगसबा चुनाव सपा बसपा के बीच हुए गटबंदन से मयवती निक किनारा करने के बाद समाजवादी पार्टी राष्टे अध्यक्ष पूर मुख्यमंत्री अखलेश यादम ने गटबंदन को प्रियोग करार दिया उ और राजनीती में एक भी प्रियोग किया जरूरी नहीं कि हर प्रियोग सफल हो कभी कभी प्रियोग असफल भी होते हैं लेकिन इससे कमजोरियों का पता चलता है अखलेश यादम ने कहा कि बसपा सुप्रियों मायवती के लिए मैंने जो बात कही थी पहले दिन मैं उनका स कि जाएगी उन्होंने कहा कि गाजीपुर में सपा का नेता मार दिया जाता है और आरोपी नहीं पकड़े जाते लेकिन अमैठी में भाजपा के नेता की हत्या होने पर ऐसा नहीं होता अखलेश ने कहा कि चुनाव अमीरी और गरीवी के मुद्दे पर नहीं हुए लेकिन आगे जनता जरूर सोचेगी अमीर और अमीर होता जा रहा है गरीब और गरीब होता जा जा रहा है लॉस चुनाव में भाजपा का रास्ता रोकने के लिए सपा बसपा और रालोद ने गठ्पंदन किया था अब इस गठ्पंदन से दरारें पढ़ने लगी हैं अगर हमें अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंडी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले